पाठ 18 अपठित काव्यांश अनसीन Proem Passages. अपठित का अर्थ है जिसे पहले न पढ़ा गया हो, तथा काव्यांश का अर्थ है कविता की पंक्तियाँ। छात्रों में भाव बोध के लिए अपठित काव्यांश पर आधारित प्रश्न पूछे जाते हैं। परीक्षा में काव्यांश से प्रश्न पूछने का उद्देश्य छात्रों के मानस पटल पर काव्य की सुमधुर भाषा शैली, लय और काव्य सौंदर्य का बोध कराना है। अपठित काव्यांश के प्रश्नों को हल करते समय ध्यान देने योग्य मुख्य बिंदु। काव्यांश को दो तीन बार पढ़कर हृदयंगम कर भाव बोध करना चाहिए। काव्यांश आधारित प्रश्नों को भली प्रकार समझकर संक्षिप्त उत्तर लिखना चाहिए। प्रश्न में जो पूछा गया है, मात्र उसी का उत्तर दें। अनावश्यक विस्तार से बचना चाहिए। आइए अपठित काव्यांशों के कुछ उदाहरण देखते हैं। बहुविकल्पीय प्रारूप। फूलों को पाने से पहले शूलों को अपनाना है। मोती के लिए समुद्र में तुमको गोता खाना है। मंजिल तक जाने से पहले पग पग पर बाधाएँ हैं। एक नहीं जाने कितने ही खड़ी हुई विपदाएँ हैं। उन्हें रौंद कर आगे बढ़कर भय को दूर भगाना है। गिरना और संभल कर बढ़ना, साहस का साथ निभाना। विजय चाहते हो जीवन में दृढ़ता से बढ़ते जाना। हार नहीं सकता वह जिसने सीखा नित मुस्काना है। फूलों को पाने से पहले शूलों को अपनाना है। प्रश्न, क, समुद्र में गोता लगाकर हासिल होता है। एक, मोती। दो, हीरे। तीन, विजय। चार, फूल। उत्तर, एक, ख, मंजिल तक पहुँचना आसान नहीं है, क्योंकि एक, आराम करना ज़रूरी है। दो, रास्ते में कई बाधाएँ आती हैं। तीन, मंजिल तक पहुँचना ज़रूरी नहीं। चार, पैरों में कांटे चुभ जाते हैं। उत्तर, दो, ग, फूलों को पाने से पहले अपनाना पड़ता है। एक, पत्तों को। दो, मिट्टी को। तीन, वृक्षों को। चार, कांटों को। उत्तर, चार। घ, विजय प्राप्त करने के लिए बढ़ना होगा। एक, दृढ़ता से। दो, कठिनाई से। तीन, आसानी से। चार, संतुष्टि से। उत्तर, एक। अंग, जीवन में किसकी हार नहीं होती? एक, मुस्कराने वालों की। दो, थकने वालों की। तीन, रोने वालों की। चार, गिरने वालों की। उत्तर, एक।
प्रश्नोत्तर प्रारूप। नभ के इस नीले आँगन में जलधर बन पाहुन आए। चपल पवन ने चंवर डुलाया, संध्या रानी सज धज आई। इंद्रधनुष से द्वार सजाकर मंद मंद किरणें मुस्काई। अपनी पहुनाई से पुलकित घन हँसते हँसते आए। कोई काले श्वेत सुनहले, कोई भूरे लाल रुपहले। रवि ने नए वस्त्र ला भेंटे, तम के घिर आने से पहले। स्वागत में जुगनू ने अपने अनुपम दीपक थाल सजाए। प्रश्न क, बादलों को पाहुन मेहमान क्यों कहा जाता है? उत्तर, बादल अतिथि के समान कभी-कभी ही आते हैं, इसलिए इन्हें पाहुन कहा जाता है। ख, किरणों ने द्वार कैसे सजाया है? उत्तर, किरणों ने इंद्रधनुष सा द्वार सजाया है। ग, बादल आकाश के आँगन में कैसे आ रहे हैं? उत्तर, बादल अपनी मेहमानी से प्रसन्न होकर हँसते हँसते आ रहे हैं। घ, सूर्य ने उन्हें क्या भेंट किया है? उत्तर, सूर्य ने उन्हें नए वस्त्र भेंट किए हैं। अंगा, जुगनू ने बादलों का कैसे स्वागत किया? उत्तर, जुगनू ने बादलों के स्वागत में अनुपम दीपकों के थाल सजाए हैं।